Class two maths रिवीजन of chapter eleven money. Students जानते हो आप मनी का मतलब होता है धन, दौलत। देखो जैसे कि आप जानते हो जो हमारी कंट्री है इंडिया, उसमें जो हमारी करेंसी है वो है रुपया, जिसका सिंबल देखो ऐसा होता है। ये मैंने आपको जब चैप्टर हमने स्टार्ट किया था तब भी बताया था, तो बच्चे ये आपको याद रखना है। अब देखो यहाँ पे आपको दिया गया है एक्सरसाइज 11.1 में राइट इन शॉर्ट। देखो यहाँ पे कुछ अमाउंट दिया गया आपको, जो आपका देखो पूरा वर्ड्स में काफ़ी बड़ा लिखा है, इसे शॉर्ट में आपको लिखना है। जैसे देखो फर्स्ट है eighty rupees and thirty five पैसे। तो बच्चे जैसा कि जानते हैं देखो eighty rupees and thirty five पैसे। अब शॉर्ट में लिखने के लिए क्या करोगे, सबसे पहले आप रुपीज़ का सिंबल बनाओगे। अब देखो रुपीज़ कितने हैं, एट्टी है तो एटी लिखो, फिर आप एक पॉइंट लगाएंगे। अब पैसे हैं थर्टी फाइव, फिर पॉइंट के बाद आप लिखेंगे पैसे। बच्चे ध्यान रखना जब भी ऐसे आपका अमाउंट लिखा हो तो जो पॉइंट के बाद होता है वो आपके पैसे होते हैं और जो पॉइंट से पहले होते हैं वो आपके रुपीज़ होते हैं। पैसे देखो छोटी छोटे होते, कम होते हैं, देखो आपका वन रुपी वन हंड्रेड पैसे के इक्वल होता है। फिर देखो सेकंड दिया गया फिफ्टीन रुपीज़ एंड ट्वेंटी पैसे, तो ये भी सेम ऐसे होगा आपका। रुपीज़ का सिंबल बनाइए, फिफ्टीन रुपीज़ फिफ्टीन लिखेंगे, फिर ट्वेंटी पैसे, फिर लिखेंगे पॉइंट के बाद ट्वेंटी। ओके स्टूडेंट्स, ऐसी थर्ड है देखो थ्री रुपीज़ एंड सिक्सटी पैसे, ये भी सेम ऐसे होगा। रुपीज़ का symbol three rupees and point फिर सिक्सटी पैसे, एंड की जगह आपको पॉइंट लगाना है और जो भी अमाउंट लिख रहे हो उससे पहले रुपीज़ का सिंबल बनाना है। फिर देखो बी पार्ट इसका जस्ट अपोजिट है। अब आपको शॉर्ट में दिया गया है अमाउंट, उसे आपको फुल फॉर्म में लिखना है। अब आपको ऐसे वर्ड्स में लिखना है, जैसे फर्स्ट है देखो twenty five point twenty two, rupees का सिंबल बना हुआ है तो पॉइंट से पहले आपके रुपीज़ हैं तो आप लिखेंगे ट्वेंटी फाइव रुपीज़, पॉइंट की जगह लिखेंगे आप एंड, फिर पॉइंट के बाद आपके पैसे हैं, पैसे कितने ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव पैसे, तो आप लिखेंगे twenty five rupees and twenty five पैसे। सेकेंड है आपका thirty eight point forty five, तो ये होगा thirty eight rupees and forty five पैसे। थर्ड है देखो fifty three point ten means fifty three rupees and ten पैसे। तो बच्चे आपको एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट वन ऐसे होगी। नेक्स्ट देखिए इलेवन पॉइंट टू, इसमें आपको ऐड करना है बच्चा। देखो कुछ नीचे चीज़ें पिक्चर्स बनी हुई हैं, अब उनके साथ देखो प्राइस टैग लगा हुआ है, यानी उनकी कॉस्ट लिखी है कि उनकी कीमत क्या है। अब नीचे क्या करना है आपको, देखो जैसे आपसे पूछा गया आपको ऐड करना है इनके अमाउंट को, जो उनकी कॉस्ट है उन्हें ऐड करके टोटल कॉस्ट बतानी है। देखो आइसक्रीम और एक टॉय कार, देखो आइसक्रीम की कॉस्ट क्या है फाइव रुपीज़, रुपीज़ के कॉलम में आएगा फाइव, पैसे के में आ जाएगा जीरो जीरो, पैसे कुछ है ही नहीं। और टॉय कार की कॉस्ट है देखो sixty five rupees and seventy five पैसे। अब आप इसे ऐड कर दीजिए, ऐड करने पे आ रहा है देखो seventy rupees and seventy five paise. Simple है, अपने राइट से स्टार्ट करोगे, ऐड करते जाओ, कैरी अगर लग रही है नेक्स्ट कॉलम पे जा रही है कैरी, तब वो कैरी लगानी है, नेक्स्ट कॉलम पे ऐड करनी है। सेकंड दिया गया देखो, एक बुक है और पेन है, बुक की कॉस्ट है फिफ्टी रुपीज़ और पेन की कॉस्ट है five rupees and seventy five paise. दोनों को ऐड करने पे आया fifty five rupees and seventy five paise. तो बच्चे आप ऊपर से प्राइस टैग में इनकी कॉस्ट देखोगे, लिखोगे और इन्हें प्लस करोगे। अब आता है इलेवन पॉइंट थ्री, इसमें आपको सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट भी बच्चे सेम ऐसे होगा, जैसे देखो फर्स्ट दिया गया आपको five rupees and sixty five paise, इसमें से आपको टू रुपीज़ एंड फिफ्टी पैसे को सब्ट्रैक्ट करना है। तो बच्चे आप अपने राइट से स्टार्ट करोगे, five minus zero five, six minus five one, five minus two three. So your answer is three rupees and fifteen paise. अब देखो एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट फोर लास्ट है, इसमें वर्ड सम दिए गए हैं। फर्स्ट है आपका I give rupees twenty to the shopkeeper, I bought biscuit for rupees ten, how much money will I get back. देखो मैंने शॉपकीपर को ट्वेंटी रुपीज़ दिए और मैंने टेन रुपीज़ के बिस्किट खरीदे, तो बताओ मुझे कितने रुपीज़ वापस करेगा। तो बच्चे ट्वेंटी रुपीज़ आपने दिए, टेन के आपने बिस्किट लिए, तो टोटल मनी जो आपने दी उसमें से जितने आपने खर्च किए बिस्किट पे उसे सब्ट्रैक्ट कर दो। सब्ट्रैक्ट करने में बच्चे देखो आपका आंसर आया ten. Twenty rupees minus ten rupees is equal to ten rupees, तो I will get rupees ten back, तो मुझे टेन रुपीज़ वापस मिलेंगे। फिर देखो सेकंड है, Reena bought bread for rupees, Reena bought bread for eight rupees and fifty paise, toffees for ten rupees and chocolates for twenty rupees, how much money did she spend. यहाँ पे एक लड़की है रीना, देखो उसने eight rupees and sorry eight rupees and fifty paise की ब्रेड खरीदी, टेन रुपीज़ की उसने टॉफ़ी खरीदी और ट्वेंटी रुपीज़ की उसने चॉकलेट्स खरीदी। तो बताइए उसने टोटल कितना खर्चा किया, कितने पैसे खर्च किए। तीनों जो उसने खर्चे किए हैं, तीनों चीज़ों पे जितना पैसा खर्च किया है, तीनों को ऐड कर दीजिए बच्चा। तो देखो ऐड करने पे आ रहा है आपका thirty eight rupees and fifty paise. तो she spend thirty eight rupees and fifty paise. ऐसे देखो थर्ड है, my father gave me three hundred rupees for the picnic, I spend two hundred seven, how much money will I return to my father. मेरे फादर ने मुझे पिकनिक पे जाने के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज़ दिए और मैंने वहाँ जाके टू हंड्रेड सेवन रुपीज़ खर्च कर दिए। तो बताओ मैं अपने फादर को कितने रुपीज़ रिटर्न वापस करूँगा। तो बच्चे जो उन्होंने रुपीज़ आपको दिए, जो अमाउंट दिया थ्री हंड्रेड रुपीज़ और जो आपने खर्चा किया two hundred seven rupees, subtract कर दीजिए। सब्ट्रैक्ट करके आया नाइन्टी थ्री रुपीज़। तो आप अपने फादर को नाइन्टी थ्री रुपीज़ रिटर्न करोगे। ओके बच्चा, तो आपकी एक्सरसाइज इलेवन पॉइंट फोर ऐसे होगी वर्ड सम जो कंप्लीट हुई। तो स्टूडेंट्स आपको क्या करना है, /चैप्टर 11 जो आपका मनी, आप इसे अच्छे से रफ नोटबुक में रिवीजन करोगे इस चैप्टर की, और जिन बच्चों ने इसे अपनी बुक में नहीं किया है वो इसे अपनी बुक में करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। आपसे फिर होगी मुलाकात नेक्स्ट वीडियो में /चैप्टर 12 के साथ। Thank you.